हेलो फ्रेंड, मैं रुचि वर्मा, आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको दम आलू बनाकर दिखाएँगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन की बटन दबाना मत भूलिए, जिससे आने वाले हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दम आलू बनाने के लिए हम मीडियम साइज़ की छः से सात आलू ले रहे हैं और इनको कुकर में डालकर हम एक सीटी लगा लेंगे। इन आलूओं को हमें ज़्यादा नहीं गलाना है। गैस पे मैंने अपना कुकर चढ़ा दिया है। हमारे आलू पक चुकी है, अब हम इनको छील लेंगे। इस तरीके से हम अपने सभी आलूओं को छील लेंगे और इन आलूओं में हम इस तरीके से छेद कर लेंगे, जिससे हम फ्राई करें तो इनमें अच्छे से मसाला व्यवस्थित हो जाए। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें अपनी सभी आलूओं को डालेंगे, थोड़ा सा तेल, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक। अब हम इनको मिला लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे। दम आलू बनाने के लिए हम अपने मसालों को देख लेते हैं। एक टमाटर की प्यूरी, एक कटोरी दही, लहसुन, जीरा, जावित्री, बड़ी इलायची, अदरक के टुकड़े, आठ से दस काली मिर्च, एक बड़ा प्याज। गैस पे मैं अपनी कढ़ाई चढ़ा रही हूँ। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें तेल डाल रहे हैं और अपने सभी मसालों को हम इसमें फ्राई कर लेंगे।
हमारे मसाले फ्राई हो चुके हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए ठंडा करने के लिए हम रख देंगे। तब हम इनका पेस्ट तैयार कर लेंगे। हमारे मसाले का पेस्ट तैयार है। गैस पे हम अपनी दोबारा कढ़ाई चढ़ाएँगे, इसमें तेल डालेंगे। अब अपने आलूओं को हम फ्राई कर लेंगे। इसे हम मीडियम आंच में ही फ्राई करेंगे। आलू को हम गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। गैस पे अपनी कढ़ाई चढ़ाएँगे। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है, अब इसमें हम तेल डालेंगे। इसमें हमने तेज़ पत्ते डाले हैं, साथ ही इसमें प्याज डाल देंगे और इसको पका लेंगे। प्याज जब हमारा पक जाएगा तब हम अपने मसालों को डालेंगे इसमें। इन मसालों को हम बिल्कुल स्लो आंच में पकाएँगे। हमारा मसाला पक चुका, अब हम इसमें मसालों को डालेंगे। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च स्वाद अनुसार, और इनको चला लेंगे। अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी डालेंगे। हमारे सभी मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें दही डालेंगे। दही को हमें बराबर चलाते रहना है जिससे हमारा दही फटे नहीं।
अब हम इसमें नमक डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार। हमारा सभी मसाला पक चुका है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, जैसी आपको ग्रेवी पसंद है। और इसे 10 मिनट के लिए हम पका लेंगे। हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें आलू को डालेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए हम पकाएंगे। हमारे आलू पक चुके हैं। अपनी हम गैस बंद कर देंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती। इसको बाउल में हम सर्व कर लेंगे। हमारी दम आलू बनकर तैयार हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Okay friend, bye.